हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मेरा अस्तर का फैब्रिक है। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा। टोटल लंबाई मैंने चौदह इंच ली है, तेरह इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। शोल्डर का नाप रखा है मैंने पाँच इंच पे और यहाँ से भी पाँच इंच लेंगे। आर्म होल लेना है साढ़े पाँच इंच। तो इस तरह से शोल्डर और आर्म होल की लाइन हमने बना लेनी है। अब चेस्ट का चौथा भाग लेंगे तो चेस्ट का चौथा भाग होगा यहाँ पर साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। मार्जिन आप दो इंच का भी ले सकते हैं अपने ब्लाउज़ में। इस तरह से मैंने यहाँ पर मार्किंग कर दी है। अब हमें कमर का मेज़रमेंट लेना है। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लिया है सात इंच, एक इंच बैक पार्ट के डॉट के लिए और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। आर्म होल का शेप हमें इस तरह से यहाँ पर दे देना है सवा एक इंच पे। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग पूरी कर ली है। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से हम बैक पार्ट को अस्तर पे कट करेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर बैक पार्ट को कटिंग कर लिया है। गले का नाप रखा है सवा दो इंच पे और गले की लंबाई ली है दस इंच। नीचे से गले की चौड़ाई तीन इंच लेंगे और यहाँ पर हम एक चौकोर बॉक्स जैसा शेप तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने गले का पैटर्न बना लिया है। अब देना है गले का डिज़ाइन। यहाँ से हमें डेढ़ इंच पे मार्क करना है। डेढ़ इंच पे मार्किंग करने के बाद स्केल से आप यहाँ पर सीधा शेप बना लें और ऊपर की तरफ इसे मिला दें। तो इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। ये देखिए, अच्छे से नेक की कटिंग कर लेंगे और मैं इसे बिना पेपर पेस्टिंग के ही बना रही हूँ। आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं। मेन फैब्रिक पर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब हमें लेना है यहाँ पर मेन फैब्रिक को सीधा करके नीचे की तरफ और ऊपर से रखेंगे अस्तर के कपड़े को, इसके ऊपर पिन लगा देंगे दोनों तरफ से। अच्छे से मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है और इसके बाद हमें सिलाई लगानी है। तो एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए फिनिशिंग के साथ देखिए यहाँ पर सिलाई लगानी है इस तरह से। गले के ऊपर सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है और पूरे गले पर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। इस तरह से कट्स लगा लेंगे ताकि हमारा जो नेक है वो अच्छे से फोल्ड हो जाए। नेक को तैयार करने के बाद अब मैं नीचे कमर साइड भी सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें यहाँ पर भी सीधी सिलाई लगा लेनी है।
अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है और थोड़ी थोड़ी दूरी पे कट लगा देने हैं। अब हमें इसे पलट करके सीधा कर लेना है और कपड़े को अच्छे से हाथों से फिनिशिंग दे देनी है। ये देखिए, डिज़ाइन को आपको अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेना है, हाथों से इसे फिनिशिंग कर लेनी है। अब गले के ऊपर एक सिलाई हमें फिनिशिंग की लगा देनी है ऊपर की तरफ। ये देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब हमें एक सिलाई नीचे कमर की तरफ भी लगा लेनी है। कपड़े को हाथों से फिनिशिंग करते जाएंगे। अब हमें बाहर की तरफ से सिलाई लगानी है। दूसरी तरफ से भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देना है और अच्छे से इसकी फिनिशिंग कर देनी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग कर दी है। सेंटर में एक मार्किंग कर लेंगे। सेंटर से कपड़े को फोल्ड करके चार इंच की लंबाई में हमें प्लेट्स अटैच कर लेनी है। दोनों ही तरफ इसी तरह से कमर में प्लेट्स लगा लेनी है। और अब मैं यहाँ पर डिज़ाइन बनाऊंगी तो मैंने ऊपर की तरफ मार्किंग कर दी है। अब मैंने ली है यहाँ पर लेस, तो आपके पास जो भी लेस होती है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर लेस को अटैच कर दिया है और इसके ऊपर डबल सिलाई ज़रूर लगाएं दोनों तरफ की किनारी पे। अब मैं यहाँ पर एक सिलाई, यहाँ पर एक लेयर और अटैच कर रही हूँ लेस की। आप चाहे तो एक ही लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पर दो लेयर लगा दी है। ऐसे ही हमें दूसरी तरफ भी लेस को अटैच कर देना है। तो देखिए, दूसरी तरफ के पार्ट पर भी मैंने लेस को अटैच कर दिया है। अब मैंने यहाँ पर एक पट्टी ली है। पट्टी की चौड़ाई रखी है साढ़े तीन इंच की, आप तीन इंच भी ले सकते हैं। इसे फोल्ड करते हुए हमें सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। अब देखिए, यहाँ पर फ्रिल बनाएंगे तो एक एक करके छोटी छोटी फ्रिल्स हमें यहाँ पर बना लेनी है। इस तरह से फ्रिल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी एक साइड की फ्रिल है। अब मैं दूसरी साइड की तैयार कर रही हूँ। तो देखिए, दोनों तरफ की फ्रिल्स मैंने तैयार कर ली हैं। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है फ्रिल का वो हमें कट करके निकाल देना है। फ्रिल को यहाँ पर हम अटैच करेंगे। ये देखिए, नेक के बिल्कुल पास से आपको फ्रिल को लगाना है। अब इसे शेप देते हुए नीचे की तरफ मिला देना है।
नीचे आप एक्स्ट्रा लेस को कट करके, एक्स्ट्रा जो फ्रिल है इसे कट करके अंदर की तरफ फोल्ड कर सकते हैं या फिर सिलाई लगा के इस तरह से इसे कट लगा सकते हैं। एक तरफ मैंने फ्रिल को अटैच कर दिया है। अब हमें दूसरी तरफ भी इसी तरह से फ्रिल को लगा लेना है। ये देखिए, गले के शेप के हिसाब से हम यहाँ पर इसे अटैच करेंगे। नीचे से भी इसे इस तरह से सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा फ्रिल को कट कर देना है। तो दोनों तरफ मैंने फ्रिल की डिज़ाइन अटैच कर दी है। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर लेस अटैच करनी है। तो लेस लगाने से पहले जो भी धागे और एक्स्ट्रा मार्जिन है उसे आपको कट करके निकाल देना है। यहाँ पर भी एक्स्ट्रा लेस को कट करके दूसरी तरफ सिलाई लगाएंगे और ऐसे ही हमें लेस दूसरी तरफ भी अटैच कर लेनी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर दूसरी तरफ भी लेस को अटैच कर दिया है और अब मैं नीचे कमर के साइड पे लेस लगा रही हूँ। तो इसी तरह से हमें लेस को नीचे की तरफ कमर पे भी लगा लेना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर लेस अटैच कर दी है। एक सिलाई और लगा लेनी है। और अब गले के लिए मैं यहाँ पर डोरी और लटकन तैयार कर रही हूँ। तो डोरी मैंने रेडीमेड वाली ली है और लटकन के लिए फैब्रिक लेंगे। कपड़े को हमें चौकोर में कट कर लेना है, तीन इंच की लंबाई चौड़ाई में। ये देखिए, गले के बीच का जो फैब्रिक निकला था वही मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। अब देखिए, इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे, फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक फोल्ड और करते हुए डोरी को अच्छे से लॉक करते हुए हमें सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। पलट करके सीधा कर लेंगे। ऐसे ही दूसरी तरफ का लटकन भी हमें तैयार कर लेना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर लटकन के साथ डोरी तैयार कर ली है और अब हम इसे ब्लाउज़ पर अटैच करेंगे। तो ऊपर से दो या ढाई इंच का गैप रखते हुए आप यहाँ पर डोरी को लगा लें। ऐसे ही हमें दूसरी तरफ भी डोरी को अटैच कर देना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर ये ब्लाउज़ का डिज़ाइन बना करके तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।